omshanti. जून मास मम्मा का अव्यक्ति मास, हम भाई बहनों के लिए तीव्र पुरुषार्थ का मास। इस मास में विशेष madhuban घर से हम भाई बहनों के लिए स्वमानों की माला आई, जिसमें एक swaman का रोज अभ्यास करने के लिए कहा गया, जिसके लिए दिन भर की दिनचर्या पर भी अटेंशन दिलाया गया। जितना हो सके मौन में रहना, अंतर्मुखी रहना, व्यर्थ से मुक्त रहना, बार बार अशरीरी देह से न्यारे होने की प्रैक्टिस करना। जब भी थोड़ा सा समय मिले तो मनसा सेवा में स्वयं को व्यस्त रखना, ज्ञान के मनन चिंतन को बढ़ाते जाना। यही madhuban घर से विशेष दिनचर्या आई। आज दिनांक 25 जून को swaman आया, मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। तो जब हम अमृत बेला में swaman का अभ्यास करते हैं और साथ में कमेंट्स बॉक्स में यह swaman लिखते हैं, तो दिन भर के लिए यह swaman स्मृति में मजबूत हो जाता है, हम भूलते नहीं हैं। तो swaman मिला, मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। तो अनुभवी मूर्त अर्थात बार बार बाबा से मिले खजानों को यूज करना, गुण ज्ञान तथा शक्तियों को अपने संकल्प में, बोल में, कर्म में दिन भर यूज करते रहना। यूज करने से हमारा स्वरूप तो बदलता ही है, साथ में सेवा भी होती है। तो बाबा सदा श्रीमत देते कि जो खजाने तुम बच्चों को मिलते हैं उसका यूज करो। उसको जितना जितना यूज करेंगे उतना अनुभवी मूर्त बन जाएंगे। और चलते फिरते, उठते बैठते, खाते पीते हर समय बाबा को याद करो, क्योंकि तुम हो सहज योगी, हठ योगी नहीं हो। चलते फिरते, उठते बैठते बस बाबा की याद रहे। तो अनुभव करें, मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी सहज योगी आत्मा हूं।
मैं अनुभवी सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। तो हमारी मूर्ति अभी बाबा बना रहा है सतयुग में पहुंचाने के लिए। तो सतयुग में जो देवी देवताओं की दिनचर्या है उसमें हम देखते हैं कितना रॉयलपन है। संकल्प में, बोल में, वाणी, कर्म सब कुछ श्रेष्ठ होता है। वही श्रेष्ठ श्रीमत अभी संगम युग पर हम बच्चों को मिलती है और हम उस श्रीमत पर चलकर खुद को ऐसा श्रेष्ठ देवी देवताओं जैसा बनाते हैं, जिसका आधार बनता है बाबा से मिले ज्ञान को स्वरूप में लाना, बाबा की याद को नेचुरल नेचर बना लेना। अर्थात बाबा कहते हैं कि तुम भक्ति मार्ग में कहते थे तेरा तुझको अर्पण, तो अब मैं आया हूं, अपना तन मन धन सब कुछ मुझ पर अर्पण कर दो और मुझ एक बाप की याद में समाये रहो। मैं जो श्रीमत देता हूं उस श्रीमत अनुसार संकल्प, बोल और कर्म करो। मैं जो ज्ञान सुनाता हूं उसका मनन चिंतन करते रहो। तो जितना जितना यूज करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, उतना अनुभवी मूर्त बनते जाएंगे। तो बाबा कहते स्मृति रखो कि मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। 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 बाबा हमसे कहते मैं कोई तकलीफ नहीं देता, सिर्फ खुद को आत्मा अनुभव करो और सर्व को आत्मा देखो और एक पिता परमात्मा से सर्व संबंधों की अनुभूति करो। एक पिता परमात्मा से सर्व प्राप्तियां करो। अर्थात एक व्रता एक मति होकर रहो, एक बल एक भरोसे के आधार पर एक बाबा को याद करो और बाबा जो देता है निश्चय बुद्धि होकर उसे ग्रहण करो, अर्थात उसका स्वरूप बनो। तो अनुभव करें, मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं।
मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। हम देखते हैं कोई बच्चा रोज पढ़ाई पढ़ता है तो उसे पढ़ाई याद हो जाती है और वह परीक्षा में पास हो जाता है। कोई खिलाड़ी रोज खेल की प्रैक्टिस करता है तो वह उसमें निपुण बन जाता है, अर्थात उसका नेचर वैसा हो जाता है। तो हमें भी बाबा अभी कहते, चलते फिरते, उठते बैठते, खाते पीते, सोते, हर समय बाबा को साथ रखो, बाबा को साथी बना लो, बाबा को सहयोगी बना लो। बाबा पर अपना तन मन धन समय संकल्प सब कुछ अर्पण कर दो, तो तुम बच्चे सहज और स्वतः अनुभवी मूर्त सहज योगी बन जाएंगे। तो अनुभव करें, मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। कमेंट्स बॉक्स में लिखना ना भूलें, मैं अनुभवी मूर्त सहज योगी आत्मा हूं। हम बच्चों को बाबा कहते हैं, लौकिक में भी बच्चे अपने पिता को स्वतः याद रखते हैं, याद करना नहीं पड़ता। तो जैसे तुम बच्चे देह में रहकर नेचुरल नेचर बना लिया है, ब्रह्ममुक्ता में रहने का नेचुरल नेचर बन गया है, ऐसे ही अब खुद को अशरीरी आत्मा अनुभव करो। जब आत्मा की अनुभूति होगी, आत्मा अनुभव करते रहेंगे, तो यह भी नेचुरल नेचर बन जाएगा कि मैं एक आत्मा हूं, मेरा पिता निराकार परमात्मा है। इसीलिए बाबा कहते बार बार कर्म करते अशरीरी बनने का अभ्यास करो, व्यर्थ से मुक्त रहो, अंतर्मुखी होकर रहो, क्योंकि जितना जितना अंतर्मुखी रहेंगे उतना उतना स्वदर्शन स्व चेकिंग कर सकेंगे। तो स्वयं को देखना कि मैं आत्मा हूं, यहीं से हमारी बाबा की याद शुरू हो जाती है। जब हम खुद को आत्मा समझ लेते हैं तो हमें स्वतः और सहज हमारा पिता निराकार परमात्मा याद आ जाता है। अच्छा, 26 तारीख के swaman के साथ फिर मिलेंगे अमृत बेला में। omshanti.